जी हां स्वागत है आपका हम चर्चा करेंगे चक्का फेक यानि कि डिसकस थ्रों से संबंदित महात्यपूर्ण और परिच्छा प्योगी प्रश्णों पर पहला पॉइंट डिसकस का भार पुरुस वर्ग के लिए कितने किलोग्राम का होता है तो इसका सही उत्तर होगा दो क किलोग्राम प्रश्ण नमबर दूसरा डिसकस का भार महिला वर्ग के लिए कितना होता है तो सही उत्तर होगा एक किलोग्राम प्रश्ण नमबर तीसरा डिसकस के सेक्टर का कोण कितना होता है तो इसका कोण होगा 34.92 डिगरी प्रश्ण नमबर चौथा डिसकस थ्रों के सर सरकिल का ब्यास कितना होता है तो डिसकस्थ्रो के सरकिल का ब्यास दो दस्मलों 50 मीटर होता है तुरस नमबर पाचवां डिस्कस थ्रो में रिम की मटाई कितनी होती है तो डिस्कस थ्रो में रिम की मटाई 6 mm होती है जी हाँ एक पॉइंट और डिस्कस थ्रो में रिटर्निंग लाइन की लंबाई कितनी होती है तो डिस्कस थ्रो में रिटर्निंग लाइन की लंबाई 75 cm होती है जबकि discuss throw में रिम की मुटाई कितनी होती है? 6 mm Next point, 7 point Discuss throw case में कितनी भुजायें होती है? तो discuss throw के case में 6 भुजायें होती है प्रस्ट नमबर 8 Discuss का case किस आकार का होता है? तो इसका सही उत्तर होगा यू सेफ के आकार का होता है अब बात करते हैं प्रस्ट नमबर 9 की डिस्कस के सेक्टर के रिम की मुटाई कितनी होती है तो डिस्कस के सेक्टर के रिम की मुटाई 6 mm होती है प्रस्ट नमबर 10 डिस्कस के सेक्टर में रिम कितना उपर निकला रहता है डिसकस के सेक्टर में रिम कितना उपर निकला रहता है तो इसका सही उत्तर होगा 6 mm उपर निकला रहता है प्रश्ण नमबर 11 डिसकस का पुर्सों के लिए ब्यास कितना होता है तो डिसकस का पुर्सों के लिए ब्यास 219 से 221 mm होता है प्रश्ण नमबर 12 डिसकस का महिलाओं के लिए ब्यास कितना होता है तो डिसकस का महिलाओं के लिए ब्यास 180 से 182 mm होता है अब बात करते हैं प्रस नमबर 13 की डिसकस की बीचों बीच में पुर्सों के लिए कितनी मटाई होती है तो ये मटाई होती है 44 से 46 mm प्रस नमबर 14 दिसकस की बीचो बीच में महिलाओं के लिए कितनी मुटाई होती है तो डिसकस की बीचो बीच में महिलाओं के लिए इसकी मुटाई 37 से 49 mm होती है प्रस्ट नमबर 15 डिसकस थ्रो में केज के सामने का खुला हुआ भाग कितना होता है तो डिसकस थ्रो में केज के सामने का जो खुला हुआ भाग होता है वो 6 मीटर का होता है तो ये था डिसकस यानी चक्का फेक से संबंदित महत्यपूर्ण प्रश्न हमारे वीडियोस को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद